और खिलाडी इव मारिया फाइट से ठीक पहले ओप्स मोमेंट का शिकार होई इस इवेंट में फाइट शुरू होने से पहले ही मारिया के ब्रा की स्ट्रिप तूट गई हलांकि मारिया ने खुद को एक्सपोज होने से बचा लिया बता दे कि स्मेक डॉन इवेंट के दौरान इव मारिया और बैकी लिंच को फाइट करनी थी ब्रा की स्ट्रिप तूट जाने की वज़ा से वहाँ शर्म सार तो हुई थी पर उन्होंने चिर परिचित अंदाज में फैंस का वैलकम किया और तभी रेफरी और वैकी भी रिंग में आ पहुँची फिर वहाँ टावल से शरीर के उपरी हिस्से को ढग कर बाहर चली गई नमबर पांच पर हैं एज स्टाइल और केन WWE में सबसे खुंखार और डरावने खिलाडियों में शुमार केन से लगभग सभी खिलाडी डरते हैं स्टेज पर कोई भी खिलाडी उनके आतंक और पागलपन के सामने नहीं टिक पाता वैसे एक बार की बात है जब केन स्टेज पर आए और AJ स्टाइल उनके आगे पीछे घूमती हुई केन को जोर से पकड़ के उसके ऊपर चट गई और लंबिक किस करने लगी जो कि केन के करियर का सबसे चमकाने वाला मूवमेंट था अब इस शर्म नाग घटना के बारे में क्या बताना वैसे इस हरकत को देखते ही सबी ओडियंस हका बक्का रह गए थे हुआ यह था कि AJ अपना मैच लड़ ही रहे थे कि अचानक से WWE की कोई ओल्ड लेडी दोड़ते हुए आई और एज को जम कर पकड़ते हुए किस कर दी इस घटना के बाद तो मानो चारों और आग सी लग गई और एज को मानो कोई सांप सूं गया हो नमबर तीन पर हैं मैट हार्डी और लिटा WWE के मैट जीतने के बाद लिटा काफी खुश थी और इस जीत को सेलिबरेट करने के लिए मैट हार्डी भी साथ थे लिटा इतना खुश थी कि मैट ने कब उसे किस कर दिया उसे पता ही नहीं चला लेकिन तभी अचानक मैट भी शौक हो गए और लिटा को सोरी कहने लगे और तभी अचानक लिटा ने मैट को अपनी और खिंचा और किस कर दिया ये बहुत कम लोग जानते होंगे पर मिया ने अपने करियर में अपने पुराने प्रोफेशन को छोड़ स्पोर्ट्स आर्टिकल एंड न्यूज पर काम कर रही थी और इसी बीच वो एक बार WWE के स्टेज पे पहुँची जहां मिया द्वारा कुछ सवालों से स्टेज पे मौजूद जोली रयान भड़क उठे पर मामला गड़बडाता देख मिया अपने रास्ते हो लेती है नमबर एक पर हैं दग्रेट खली दग्रेट खली WWE के ऐसे सूपरस्टार हैं जिनके बारे में किसी को भी बोलने की जरूरत नहीं वैसे लीग में हर कोई उनके साहस और बल का लोहा मानता है और इसी वजह से वे WWE के रोयल रंबल के भी स्टार हैं वैसे एक बार की बात है जब रोयल रंबल मैच के दवरान खली अपने सामने आने वाले सभी खिलाडियों को पचाड रहे थे तो भी अचानक से ही एक लेडी रिसलर बैट फॉनेक्स की एंट्री हुई खली ने उन्हें भी स्टेज से फैंकने की कोशिश की पर बैट ने उन्हें अपने किस के जहांसे में फसाकर खली को ही नीचे गिरा दिया तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही लेकिन डबी डबली ए की और भी मज़ेदार वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको सभी अपडेट्स मिलें सबसे पहले